पहाडों की मंजिल पर वही सक्स चड़ पाता है होसले और मैनस से जो अपनी राख खुद बनाता है ऐसे ही सक्स आज हमारे साथ है मिस्टर उज्वल नागर जिन्हों ने अपनी साथ साल की बेटी लविशका के साथ 15,750 फिट ट्रेकिंग किया है तो आज हम बात करेगे एक बहुत पॉपिलर ट्रेक है जो एवरेस्ट दुनिया की सबसे उची चोटी है उसके बेस तक जाने का एक ट्रेकिंग होता है तो वह हमने किया था वह मैंने किया उसके बाद मैं कंटिन्यूसली रणिंग में भी बहुत इंवल्ड रहता हूं मैराथॉन वगेरा भागता है तो इस तरीके से ट्रेकिंग की शुरुआत करी छोटे ट्रेक से एवरेस बेस्ट एक बड़ा ट्रेक किया और फिर लविशका के लिए हमने रूपकुंड का ये ट्रेक फाइनली हमने डिसाइड किया था जैन्वरी में कि हम ये जून में जब उसकी वेकेशन होगी तब ह अच्प बीगर पर इससे पहले लविशका को उसा Marshmない कि कभी सोची था आपने लविशका को ऐसे ट्रावल के वक्न हम लोग साथ में लेके ही जाते थे वो बहुत easy kid है handle करने के लिए आसानी से उसको जादा preference नहीं है कि मैं ये ही खाऊंगी या वो खाऊंगी वो सब में cooperate करती है mainly ये सोचना इस तब से शुरू किया जब वो athletics में sports में regularly भाग लेती थी तो तब मैंने ये सोचा कि क्यों ना उसको tracking का भी एक exposure दिया जाए और देखते हैं कि वो कैसा करती है तो कोई और बहुत बड़ा track करें उससे पहले हमने सोचा कि उसको रूपकुन का एक track जो एक medium से थोड़ा जादा उंचाई का होता है देखने के लिए कि वो altitude को कैसे handle कर देए पर उसने बहुत अच्छा handle किया और अब मेरी इच्छा यह है कि मेरे सारे tracks में वो साथ में रहे और आगे जाके अगर उसका interest है तो खुद भी आगे जाए नमस्ते दोस्तों श्री उजवल नागर किसी काम से पुना गये है तो आज हमारे साथे उनकी बेटी लाविश्का और जोती नागर सबसे पहले मुझे यह बताईए कि जब उजवल जी आपको बताया कि लाविश्का को साथ ले जाने की वीचार है तो आपके दिमाग में क्या खाया लाविश्का वैसे तो तीन साल की थी तब से अथलेटिक्स की ट्रेनिंग कर रही है जब वो चार साल की थी तब उसने उस भरोसा नहीं होता है कभी भी कुछ भी वहां पर चेंज हो सकता है तो ट्रेनिंग आप कितनी भी करवा सकते हैं बच्चे को उसकी फिटनेस पर ध्यान दे सकते लेकिन मौसम एक ऐसी चीज़ जिस पर आपका कोई बस नहीं चलता तो उस वचे से मुझे बहुत डर लगा उस आपक्रेश कुछ था कि कुछ ऊहना पड़े कि क्या सब एक से सुए पर ऐसे मैंनेज करेगी आऊना कैसे खाएगी क्योंकि लेंड है कि घॉटं कि गरता है वह जिको एक बहुत पर आपकौला कि त्षी नहीं पहले कर दो तर से बाह सरे राग करोए उसे वहां जोंग कर सा वो लेके गए तो उस point of view से मुझे डर नहीं था कि वो चड़ पाएगी कि नहीं इतना पर वहां का सबसे ज्यादा concern जो थी वो मौसम से रिलेकर थी लविश्का आपने कभी का इससे पहले ट्रैकिंग की है हाँ मैंने सयाधरीज में की है दूद सागर में की है पावागर तो बहुत बार करी और राजमा टीवी पहसर ये ट्रैक कितने दिन का था और कौन कौन सी मुस्किल आई इस सफर में ये ट्रैक उत्राखंड में होता है जहां पर वान करके एक जगे है वहां से इसकी शुरुआत होती है ये ट्रैक करीब 9 दिन का था टोटल में और इसके दोरान सबसे इसकी खास बात ये है कि फोरेस्ट के बाद फिर बहुत सुन्दर मेडोज हैं और मेडोज के बाद बहुत रॉकी और स्नो वाला माउंटन आता है तो इस तीन जगों से हम लोग वहां गुजरे साथ साथ में एक चीज और हमने करी जहां पे इको बैग्स लेके हम चलते थे और जितने भी प्लास्टिक हमें रस्ते में मिलता वो प्लास्टिक भी हम उस इको बैग्स में भरके सही जगे पे उसको फिर उसका निकाल करते थे तो ऐसा कुल मिला कि हम दोनों ने ही शायद 12 लोग प्लास्टिक इखटा करके उसका सही जगे पे निकाल किया कि कि वहां तो कोई मुंसिपल कॉर्परेशन या ऐसा कोई है नहीं जो इसका निकाल करे तो हम लोगों ने वह साथ में किया हमारी जो कंपनी इंडिया हाइक्स वह वह सारी प्रेशन करने पड़ी होगी को इसके बार में कि गजी लवविश्का प्रेपरेशन की ज़रौत बिल्कुल सेर एक तो थी प्रेपरेशन फिर भाकी अल्टिट्यूड और वो थंड की प्रेपरेशन फिजिकल प्रेपरेशन में लविशका अल्मस्ट हर रोज दो घंटे स्पोर्ट्स में जाती है रणिंग करती है तीन से चार किलोमेटर का रणिंग उसका रोज होता है और उसके साथ साथ फिर हमने कुछ डेट्रेक्स उसके साथ भी करे हमने जैसे मैं आपको बता रहा था कि पूने में सयादरीज के जितने भी माउंटन्स हैं और फोर्ट्स हैं उसमें हमने डेट्रेक्स किये काफी सारे तब उसको क्या मुश्किली आ सकती है क्या क्या मुझे प्रिपेर करना पड़ेगा उसके उपर हमने फोकस किया दूसरा था थंड का प्रेपरेशन जहां पर जितना भी इंस्ट्रुमेंट्स थे वो सही होने जरूरी है गेर जरूरी है जैसे जैकेट डाउन जैकेट्स की जरूरत होती है और उसके साइस के उतने कोल्ड टेंपरेशर को माइनस डिग्री वे टेंपरेशर होता है उसके टेंपरेशर के लिए जो जैकेट्स हैं वो हमने यूरोप से फिर मंगवाए और उसके साइस के ट्रेकिंग बूट्स भी जो स्पेशलाद हैं वो हमने यूरोप से मंगवाए लविशका आपने इतना बड़ा पहाड जाने की प्रैक्टिस कैसे की? मैं तो तीन साल से ही में वोस्पोर्स कंपेंट जा रही थी और फूर वीक का एक चार्ट भी मेरा था उसको फॉलो कर दी थी तो वही जैसे बता है था कि लविशका तीन साल की थी तब से वो ट्रेनिंग कर रही अथलेटिक्स में यहां पर जाने के लिए स्पेसिफिकली वो छोटे-चोटे उसने तीन चार ट्रैक के लाकि विस्सापुर गई राजमच्ची गई पावा गटो और हफ्ते जाती थी उसके अलाव उसके बाद हो गई तो बहुत अच्छे से प्रिप्यार हो कर गई थी वो फिजिकली जब उज्वल जी और लविशका दोनों चले गए तो उन दोनों के बारे में आप क्या सोचती रहती थी पूरा दिन डर ही लगा रहता था क्योंकि उसमें टीवी पर सिफ उत्रा खंड की न्यूस आती थी कि वहाँ पर लैंड स्लाइड हुआ है बहुत बारिश हुई है यह सब को लेकर बहुत चंता होती थी अ बाकी ऐसा होने बोल कर भीजा था तो वह भी मैनेज कर कि लेक नेटवर्क प्रब्लम होती थी तो वह कुछ अब तक कॉल करते थे खुद करते थे लेकिन लास्ट के दो दिन तो ऐसा था कि हमें कोई कॉल ही नहीं था और हमें पहले बता दिया था कि वह दो दिन वह कॉल नहीं कर पाएंगे तो उसमें तो बहुत टेंशन था कि वह क्या कर रही होगी चड़ पाएगी यह नहीं क्योंकि लास्ट के दो दिन ही ऐसा था कि हा बहुत जादा थी स्नो था और इतनी ठंडी में वो कभी गई नहीं हैं तो बहुत टेंशन होती थी लाइक उनका कॉल का ही हम इंदिजार करते रहें तो एक बार पाता चल जाएगी सब ठीक है लविश का पहाड चरते चरते पहाड को क्लीन करने का विचारक सबसे पहले किसको आया जब उधर पहुचे तब हमको बता नहीं था यह सब भी होने वाला है इसलिब पहले हमारे कंपणी ने हम इनको बताये यह सब पूरा एक स्प्लैनेशन कि एक टाइम था थोड़ा सा दिनर से पहले हमको यह पूरा इंचन का तो हमने हम सब्च ठारोगे ड़ा था करेक्ट करनाता तो ट्वैल की चिटेता ही हम तो उससे इको फिलोंस बनाए थे वह भी है पर उससे पहले हमको एक बैग भी आ था जिसको हम वेस पर डाल सकते हैं और ऐसे चल सकते हैं फिर जैसी कच्छा दिखे उठाओ एको बेख खोलो उसके अंदर डालो बन करो और अगे चलो इंडिया एक्सकर के कंपनी थी जिसके तुरू यह लोग इस ट्रैक पे गए थे उस कंपनी नहीं मतलब लविश्का को भी समझाया कि जो माउंटेंस उसमें कितना कच्रा है और उन्हें क्लीन करना कितना ज़रूरी है जितने भी ट्रैकर से उन सब को एक एको बैग दिया गया लविश्का आप आगे भी Trekking करोगी और पापा के साथ जाने वाली हो क cierux जाने ही वाली है फिर एक किली मनजारों का नाम है मौटें काल किली मनजारों जो एफ्रीका सबसे बड़ा माउंटेण और वो निया सबसे बड़ा सिंगल स्टैंडे माउटन भी है और अगर समिट हो गया या जो भी हुआ आधेचान अपर्डा या जो भी हुआ उसके बाद एक सफारी होगी माईगरेशन सफारी उसमें बहुत सारा अनिमर स्टो माईगरेटर हो जाने वाली है अगर वो समिट कर लेती है तो वो वर्ल की यंगेस्ट लड़की हो जाएगी किली मंजारो परवच चड़ने वाली No glows wide on the mountain light, not a footprint to be seen A kingdom of isolation, and it looks like I'm the queen The wind is howling like this whirling strong inside Wouldn't keep it at heaven, no time to ride Don't let them in, don't let them see Be the good girl, you always have to be Come see and don't feel, don't let them know Well let them keen crow Let it go, let it go This the perfect girl is gone Let it go, let it go Till I slam the door I don't care Lavishka कहती है कि कर दिखाओ कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा